Hello everyone and welcome to GyanKosh. स्वागत है आपका इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे नोबेल प्राइज़ के बारे में। हर साल नोबेल प्राइजेस डिसाइड किए जाते हैं, कई लोगों को नोबेल प्राइज़ मिलता है, लेकिन एक सवाल अक्सर लोगों के मन में रहता है कि Mahatma Gandhi को नोबेल प्राइज़ क्यों नहीं मिला, Nobel Peace Prize क्यों नहीं मिला। यहाँ तक कि जिन्होंने उनसे इंस्पिरेशन ली, चाहे मार्टिन लूथर किंग जूनियर की बात करें या फिर हम नेल्सन मंडेला की बात करें, खुद उनको नोबेल प्राइज़ मिला। बात इतनी ज़्यादा प्रोमिनेंट है कि खुद ब खुद उनकी वेबसाइट पे यह है कि भाई Mahatma Gandhi is the missing laureate, यानी वो व्यक्ति जो पूरी तरह एक पीस प्राइज़ का हकदार माना जा सकता है, लेकिन वो पीस प्राइज़ से नसीब नहीं हुआ। इंडिया के केस में ऐसा कहा जाता है कि हम ऐसा मानते हैं कि Mahatma Gandhi was far bigger than any Nobel Prize, और खुद से ही it's a privilege for the Nobel Prize to have a name like Mahatma Gandhi on its list. अगर वो नहीं है तो ये उनका ही लॉस है। पर पूरी कहानी क्या है, आखिर क्यों उनको नोबेल प्राइज़ नहीं दिया गया, जिनमें पांच बार तो स्पेसिफिक नॉमिनेशंस आई थी, फिर भी उन्हें नोबेल प्राइज़ नहीं दिया गया। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में कि why Mahatma Gandhi never got any Nobel Prize despite पांच नॉमिनेशंस। तो याद रखिए, सबसे पहले नॉमिनेशन कब मिला और क्यों ये पूरी कहानी बनती है। देखिए, असल में ना Mahatma Gandhi को नोबेल प्राइज़ ना मिलने की दो वजह थी पीस प्राइज़ के। एक तो वो उनकी नॉन कॉन्फॉर्मिटी, एक होती है कन्फर्मिटी कि जो समाज का जो ढर्रा होता है ना, उसमें जिस तरह से माना जाता है कि शांति अगर आप करना चाहते हो, शांति फैलाना चाहते हो, इस तरह की चीज़ें आप करोगे तो वही एक तरीका है, ज़रिया है शांति का। दूसरा, जब प्राइज़ दिया जाता है तो माना जाता है कि इंडिविजुअल होगा, उसकी कुछ रिप्रेजेंटेटिव होंगी, उसकी एक ऑर्गेनाइजेशन होगी जिसने सब कुछ नीड किया होगा। Mahatma Gandhi के साथ बात ये थी, कभी उन्होंने किसी चीज़ को कंफर्म नहीं किया कि भाई जैसा एक सेट टेम्पलेट होता है ना कि हाँ सब कुछ ऐसा ही होना चाहिए, उनमें विश्वास नहीं था उनका। चाहे आप शुरुआती स्तर की बात करो, जब नोबेल प्राइज़ स्टार्ट हुआ था तब वो नॉर्वे की तरफ से दिया जाता है, वहाँ के पार्लियामेंट मेजरली डिसाइड करती है। उधर भी अगर आप देखो ना तो जो उनका एक सेट क्राइटेरिया था किस व्यक्ति को नोबेल प्राइज़ दिया जा सकता है, उसके किसी भी खांचे में Mahatma Gandhi फिट नहीं होते। और इनिशियली जब उनको शुरुआत में नॉमिनेट किया गया 1937 में, फिर 38 में, 39 में और 47 में, और इवन 48 में भी जब नॉमिनेट किया गया तो बार बार मुद्दे यही थे कि आखिर क्यों उनको नोबेल प्राइज़ नहीं दिया गया। तो देखिए, इससे कई सारे कारण हैं। एक, जैसे मैंने बताया, एक होती है कैटेगरी, उनकी कैटेगरीज ऐसी होती थी ट्रेडिशनल कैटेगरीज। ट्रेडिशनल कैटेगरीज में वो कहते थे कि जो व्यक्ति जिसके कुछ ऐसा कंट्रीब्यूशन हो कि इंटरनेशनल पीस स्टैब्लिश हो जाए अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर। लेकिन उस समय की जो नोबेल प्राइज़ की ज्यूरी हुआ करती थी, उसे लगता था कि Mahatma Gandhi सिर्फ इंडिया की पीस की बात करते हैं, केवल इंडियंस के लिए लड़ रहे हैं, और साउथ अफ्रीका में भी उन्होंने इंडियंस के लिए लड़ा, इसलिए ये बहुत इंडिया स्पेसिफिक है, इसलिए इनको नोबेल प्राइज़ नहीं दिया जाएगा। वो अलग बात है कि बाद में उनसे इंस्पायर होकर नेल्सन मंडेला ने एक पूरा आंदोलन खड़ा किया अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में ही, लेकिन उनको लगा कि नहीं। और इनका जो पैसिफिज्म है, जो उनकी शांति प्रक्रिया है, वो पूरी तरह भारत के ऊपर और उसके ऊपर लिमिटेड है। 1947 में उनका ऐसा कहना था कि मैं भारत की तरफ बहुत ज़्यादा झुकाव है Mahatma Gandhi का, तो पार्टीशन हुआ है, उसमें बहुत सारा ब्लडशेड हुआ है, तो अगर ऐसे व्यक्ति को हम नोबेल प्राइज़ देंगे तो शायद ऐसा लगे कि हम एक ऐसे व्यक्ति को नोबेल प्राइज़ देने से नहीं देना चाहिए पीस के लिए। और एक बार उनकी मृत्यु हो गई, उसके बाद बात ये थी कि उस समय में जो नोबेल कमेटी थी वो पोस्थमस मतलब मृत्यु के उपरांत नोबेल प्राइज़ नहीं प्रोवाइड करती थी। नोबेल प्राइज़ को लेकर यही मुद्दे बार बार बने रहे। जो पहला उनको मिला वो यही था कि कंसिस्टेंट नहीं था। पहला नॉमिनेशन था इन्होंने भाई ये इनका, इनकी जो अप्रोच है वो कंसिस्टेंट नहीं है। और तब ये भी कहा जाता था कि शायद नॉर्वे नहीं चाहता था कि उनके और अंग्रेज़ों के संबंध भी खराब हों। दूसरे और तीसरे में बात ये चली गई कि भाई पूरी तरह से इनका इनका जो आंदोलन है पूरी तरह से नॉन वायलेंट नहीं है। और फोर्थ में तो उन्होंने कहा कि भाई क्योंकि पार्टीशन में बहुत हिंसा हुई और Mahatma Gandhi ने खुल के अंग्रेज़ों के खिलाफ जब कुछ हो रहा था तो उसका विरोध भी नहीं किया। और पांचवा ये हुआ कि भाई पोस्टमसली यानी मृत्यु के उपरांत नहीं दिया जाता था उस समय में। और उसके बाद जब बाद में भी उनको नोबेल प्राइज़ नहीं दिया गया तो उसके पीछे वजह वजह यही बताई खुद कमेटी ने भी कि नॉर्मली ये सिस्टम है कि कोई एक जब नोबेल प्राइज़ दिया जाता है उसके साथ एक प्राइज़ मनी भी दी जाती है। तो आमतौर पे देखा जाता है कि क्या कौन का रिप्रेजेंटेटिव है जो कि अवार्ड रिसीव करेगा या करेगी या कोई ऑर्गेनाइजेशन है। ऐसा कुछ Mahatma Gandhi ने कुछ कुछ बताया नहीं कभी, ऐसी कोई ऑर्गेनाइजेशन थी ही नहीं उनकी जिनको कहा जाए कि ये रिप्रेजेंटेटिव है Mahatma Gandhi के। और इंडियन स्टेट को देना, किसी देश को देना, किसी एक व्यक्ति के लिए, वो शायद नोबेल प्राइज़ कमेटी की जो बेसिक प्रिंसिपल्स है उसमें सेट नहीं बैठता। यानी एक कन्फ्यूजन की स्थिति हमेशा से रही है Mahatma Gandhi को लेके। लेकिन बात है कि खुद उनकी वेबसाइट तक पे मेंशन है कि नहीं, Mahatma Gandhi has been a personality who deserved it more than anyone else in the entire history. तो उस पूरी वजह से कहा जाता है कि Mahatma Gandhi को नोबेल प्राइज़ मिलना, नोबेल प्राइज़ मिलना बहुत ज़्यादा ही आवश्यक था और हकदार थे वो, पर उनको नहीं मिला। एक तो क्या रीजन है, टेक्निकल, दूसरे में कन्फर्मिटी नहीं है, तीसरा उस समय पोस्टमसली दिया भी नहीं जाता था, और कुछ जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स थी वो भी प्ले आउट हो रही थी इनिशियली 1947 तक, 47 में पार्टीशन। अब जाके जब चीज़ें होने लग गई तो फिर नॉमिनेशंस की प्रक्रिया होती है, और जब दलाई लामा को नोबेल प्राइज़ दिया गया तो कमेटी ने बोला कि एक तरह से एक हम चाहते हैं कि जो Mahatma Gandhi का नोबेल प्राइज़ है उनको भी ऑनर करने के में इसका एक रोल है कि हम दलाई लामा को भी अवार्ड दे रहे हैं, क्योंकि अगेन वो भी उस कैटेगरी में नहीं फॉल करते इसमें जैसे Mahatma Gandhi फॉल नहीं करते थे किसी कैटेगरी में। तो नोबेल प्राइज़ कमेटी ने बाद में इस चीज़ में सुधार ज़रूर किया, लेकिन तब तक ऑलरेडी काफ़ी टाइम बीत चुका है और अब इवेंचुअली किसी को फ़र्क भी नहीं पड़ता कि उन्हें नोबेल प्राइज़ मिला या नहीं मिला, because he is a far bigger personality than Nobel Prize itself. हमने जी ट्वेंटी की मीटिंग में भी देखा जब सभी लीडर्स उनके समाधि पे गए थे, तो इससे पता लगता है कि how can individual जो पॉलिटिक्स की वजह से, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की वजह से जो इतनी ज़्यादा फोरसाइट वाले व्यक्ति थे, उनको उनकी ही फोरसाइट को ये कह के टाल दिया गया कि शायद ये अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे इनका प्रभाव नहीं है, इसलिए केवल ये सीमित है भारत के लिए या भारतीय लोगों के लिए। और बाद में रियलाइजेशन पूरी दुनिया को हुआ, नोबेल कमेटी को भी हुआ, तो नोबेल प्राइज़ इसलिए उनको नहीं दिया गया था। पर अब उससे कोई आ, दो राय नहीं कि स्वयं जो नोबेल प्राइज़ कमेटी है वो भी दो अक्टूबर को एक ट्वीट ज़रूर करती है कि a missing laureate like Mahatma Gandhi. तो ये वजह है कि Mahatma Gandhi को क्यों नोबेल प्राइज़ नहीं मिला। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी। Keep on watching GyanKosh and have a nice day.